आज बनाएँगे पालक का पूड़ी, palak ka paratha. इसे बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। देख सकते हैं दिखने में कितना tasty लग रहा है, कितना परफेक्ट बना है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा। देख सकते हैं दिखने में कितना tasty लग रहा है। तो बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले पालक को बॉयल कर लेते हैं। पानी को गर्म होने के लिए रख दिए हैं। पानी में बॉयल आ गया है। पालक लिए हैं, पालक को अच्छे से धो दिए हैं। पानी में बॉयल आ गया है, अब इसमें डाल देते हैं। गैस को हाई फ्लेम पे रखेंगे। इसको एक मिनट के लिए बॉयल करेंगे पालक को। पालक को ज़्यादा देरी तक नहीं पकाएँगे, बस एक मिनट के लिए पकाएँगे। अब इसको पलट देते हैं। लगभग एक मिनट हो गया है। गैस को ऑफ़ कर देते हैं। अच्छे से बॉयल आ गया है। अब इसको छान लेते हैं। अब इसको फैला देते हैं, पूरी तरह से ठंडी होने देते हैं, फिर इसको ग्राइंड करेंगे। पालक पूरी तरह से ठंडी हो गया है, अब इसको ग्राइंड कर लेते हैं। ग्राइंडिंग जार लिए हैं, अब इसमें डाल देते हैं। अब इसमें दो हरी मिर्च डालेंगे, तीन लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा। अब इसको ग्राइंड कर लेते हैं। पालक को ग्राइंड कर लिए हैं, पूरी तरह से बारीक ग्राइंड किए हैं। अब आगे के प्रोसेस में चलते हैं। एक बड़ा सा बाउल लिए हैं, अब इसमें गेहूं का आटा डालेंगे। दो कप गेहूं का आटा लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे। अब इसमें हाफ छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, हाफ छोटी चम्मच नमक, एक चम्मच तेल। सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अगर आपको पालक पूड़ी ज़्यादा बनाना है तो सारे चीज़ों को क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, कम बनाना है तो कम कर सकते हैं। सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिए। अब इसमें ग्राइंड किया हुआ पालक को डालेंगे। एक बार सारे नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा सा करके डालेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। थोड़ा सा इसमें और भी डालेंगे ग्राइंड किया हुआ पालक को। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। जिस तरह से रोटी को डो बनाते हैं उस तरह से इसे डो बना लेंगे।
लगभग इसको दो से तीन मिनट तक इस तरह से गून लिए हैं। काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। अब इसको रेस्ट लेने के लिए छोड़ देते हैं पाँच मिनट के लिए। तब तक तेल गर्म होने के लिए रख देते हैं। आटा को पाँच मिनट हो गया है। अब इसको लोई बना लेते हैं। अब इसको छोटी छोटी लोई बना लेते हैं। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नई रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन क्लिक ज़रूर करें। सारे लोई इसी तरह से बना लेते हैं। पूरी के लिए छोटी लोई बनाए हैं और paratha के लिए बड़ी लोई बना लेते हैं। paratha के लिए बड़ी लोई बना कर रेडी कर लिए, पूरी के लिए भी बना लिए। अब बेलना शुरू करते हैं। एक लोई लेंगे, इसमें थोड़ा सा तेल लगा देते हैं। अब इसको पूड़ी बेल लेते हैं। पूड़ी छोटी या बड़ी अपने मनपसंद अनुसार बना सकते हैं। पूरी को नहीं ज़्यादा पतला नहीं ज़्यादा मोटा बेलेंगे। बाकी की पूरी इसी तरह से बेल लेते हैं। सारे पूड़ियाँ एक बार बेल कर रेडी कर लेंगे, फिर इसको तलेंगे। अगर आपका बच्चा पालक खाना पसंद नहीं करता है तो palak Puri बनाकर खिलाएं, palak ka Paratha बनाकर खिलाएं, खाने में बहुत tasty लगता है। तीन पूड़ी बेल कर रेडी कर लिए, बाकी पूड़ियाँ इसी तरह से बेल लेते हैं। अब palak ka Paratha बेल लेते हैं। एक लोई लेंगे, इसमें थोड़ा सा तेल लगा दिए हैं। अब इसको बेल लेते हैं। अब इसके ऊपर थोड़ा सा तेल ग्रीस कर देंगे। अब इसको इस तरह से फोल्ड कर देते हैं। ट्रायंगल शेप में इसको कर देंगे। अब इसको बेल लेते हैं। paratha को नहीं ज़्यादा मोटा नहीं ज़्यादा पतला बेलेंगे, जिस तरह से रोटी बेलते हैं। paratha बेल कर रेडी कर लिए। एक paratha और भी बेल कर दिखाते हैं। एक लोई लेंगे, अब इसमें आटा लगा देंगे। अब इसको बेल लेते हैं। अब इसको ऊपर थोड़ा सा तेल ग्रीस कर देंगे। अब इसको इस तरह से फोल्ड कर देते हैं। अब इसको ट्रायंगल शेप में दे देते हैं। अब इसको भी बेल लेते हैं। इसमें सूखा आटा लगा दिए हैं। अगर आप पूड़ी का डो बनाते हैं तो उससे paratha भी बना सकते हैं। अगर paratha का डो बनाते हैं तो पूड़ी भी बना सकते हैं। एक डो से दो तरह का नाश्ते बनाकर रेडी कर लिए। दो paratha बेल कर रेडी कर लिए। सारे पूड़ियाँ बेल कर भी रेडी कर लिए। अब इसको तल लेते हैं।
दो paratha भी रेडी कर लिए। तेल अच्छा गर्म हो गया है। अब इसमें एक एक कर कर पूड़ियाँ डालेंगे। एक बार तीन पूड़ी डालेंगे, जितना तेल में आ सके। गैस को मीडियम फ्लेम पे रखे हैं। देख सकते हैं कितने अच्छे से पूड़ियाँ फूल गई हैं। देखने में कितना tasty लग रहा है, कितना परफेक्ट बना है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा। palak Puri healthy भी है, खाने में भी tasty लगता है। बाकी पूड़ियाँ इसी तरह से तल लेते हैं। पूड़ी को एक एक करके भी तल सकते हैं। अब इसको पलट देंगे। एक पूड़ी और भी इसमें डालेंगे। अब इसको निकाल देंगे। छः पूड़ी तल कर रेडी कर लिए। बाकी पूड़ियाँ इसी तरह से तल लेंगे। सारे पूड़ियाँ तल लिए हैं। देख सकते हैं दिखने में कितना tasty लग रहा है, कितना क्रिस्पी बना है। अब paratha को सेक लेते हैं। तवा गर्म होने के लिए रख दिए हैं। तवा अच्छा गर्म हो गया है। अब इसमें paratha को डालेंगे। गैस को लो टू मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। अब इसको पलट देंगे। अब इसके ऊपर तेल लगा देंगे। इसे पलट देते हैं। इसके ऊपर भी तेल लगा देंगे। Paratha को अच्छे से पलट पलट कर सेक लेंगे। गैस को लो फ्लेम पे कर दिए हैं। देख सकते हैं कितने अच्छे से फूल गया है। देखने में कितना tasty लग रहा है, कितना परफेक्ट बना है। बाकी के paratha इसी तरह से सेक लेंगे। सारे paratha सेक कर रेडी कर लिए। palak ka Paratha, पालक का पूरी बनकर रेडी हो गया। आप भी ट्राई कीजिए, बनाइए। मेरा रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।